हे दोस्तों, कभी कभी हम लोग अपने डे लाइफ में इस तरह के सेंटेंस को हम लोग यूज करते हैं। काटे नहीं कटते दिन ये रात, मतलब दिन ये रात, दिन काटना या सफ़र काटना या लाइन काटना या फ़ोन काटना या केक काटना। हे दोस्तों, कुछ भी काटना, इससे जुड़े हुए कमाल के वर्ड्स, फ्रेजेज और सेंटेंस को सीखने के लिए इस वीडियो के अंत तक बने रहे। और यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को भी हिट कर ले ताकि मेरा हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम पर मिलती रहे। वेल आइए हम लोग बात करते हैं सबसे पहले दिन काटना या सफ़र काटना या ज़िंदगी काटना। तो दिन काटना, सफ़र काटना, ज़िंदगी काटना, तो काटने के लिए यहाँ पर हम लोग यूज करते हैं स्पेंड का। स्पेंड, जिस तरह से दिन काटना स्पेंड the day, सफ़र काटना spend the journey, spend the journey, ज़िंदगी काटना spend the life, spend the life. कुछ सेंटेंस देखते हैं, आपको बेटर समझ में आएगा। वह अपना ज़िंदगी एक छोटे घर में गुजार रहा है या काट रहा है। वह अपना ज़िंदगी एक छोटे घर में काट रहा है। पहले सेंटेंस ले कहेंगे he is spending his life in a small house, he is spending his life in a small house. Next sentence, आप अपना ज़िंदगी वहाँ पर नहीं काट पाएंगे। पहले सेंटेंस के लिए कहेंगे you will not be able to spend your life there, you will not be able to spend your life there. अब देखते हैं सफ़र काटना। मैं जहाँ भी जाता हूँ मैं अपना सफ़र सो सो के काटता हूँ। पहले सेंटेंस के लिए कहेंगे wherever I go I spend my journey sleeping, wherever I go I spend my journey sleeping. अब देखते हैं दिन काटना। मेरा दिन नहीं कट रहा है या मैं अपना दिन नहीं काट पा रहा हूँ। पहले सेंटेंस के लिए कहेंगे I can't spend my day, I can't spend my day, या फिर I am not able to spending my day. इस तरीके से भी आप बोल सकते हैं। वेल आइए अब बात करते हैं लाइन काटना। हे दोस्तों, ये बिजली वाला लाइन काटना नहीं है। आप कहीं पर खड़े हैं लाइन में तो वो क्यू जो होता है ना, क्यू, वो क्यू जंप करना, it mean that आप आगे जाके लग जाते हैं तो आपका नंबर पहले आ जाएगा, वो लाइन काटना, उसके लिए बोलते हैं हम लोग जंप the line. और अमेरिका वाला क्या यूज करते हैं, cut the line, cut the line. और जंप the line या जंप the queue, या कट the line या कट the queue, दोनों आप यूज कर सकते हैं। वेल सेंटेंस देखिए, जिस तरह से लाइन मत तोड़ो, लाइन मत काटो, या लाइन मत काटो या लाइन मत तोड़ो, इसके लिए बोलेंगे डोंट कट द लाइन या डोंट कट द क्यू या don't jump the queue, don't jump the line. आपको लाइन नहीं काटना चाहिए, you should not cut the line या you should not jump the line, इस तरीके से, या जंप द क्यू कर सकते हैं। आइए अब देखते हैं फ़ोन काटना। वेल फ़ोन काटने को बोलते हैं हैंग अप, हैंग अप। तो हैंग अप मीन होता है फ़ोन काटना। जिस तरह से फ़ोन मत काटो, फ़ोन मत काटो, इसके लिए बोलेंगे don't hang up, don't hang up.
नेक्स्ट सेंटेंस, हमें अभी फ़ोन नहीं काटना चाहिए। वाले सेंटेंस के लिए कहेंगे we should not hang up now, we should not hang up now. Next sentence देखते हैं, उसने फ़ोन काट दिया। वेल इसके लिए कहेंगे he hung up, he hung up. आप चाहे तो फ़ोन भी लगा सकते हैं, he hung up the phone. हे दोस्तों, इसका पार्ट टू मैं जल्दी लेके आऊँगा। दोस्त हे दोस्तों, what we are going to learn in this video, let me tell you. रास्ता काटना, बिल काटना, पतंग काटना या बात काटना या सब्जी काटना। वेल, दोस्तों, काटने से जुड़े हुए इंग्लिश के वर्ड सेंटेंसेस का ये पार्ट टू है। पार्ट वन मैंने ऑलरेडी डेवलप किया, ऑलरेडी अपलोड कर दिया है चैनल पर। यदि आपने उसको नहीं देखा तो उसको भी देख लीजिए। वेल, इस वीडियो में बड़ा ही यूनिक तरीके के सेंटेंस हम लोग सीखने वाले हैं और फ्रेजेज जो भी वर्ड्स है उसको सीखेंगे। पहले बात करते हैं पतंग काटना या सब्जी काटना, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? तो पतंग काटना या सब्जी कोई सा भी हो, प्याज को छोड़ करके कोई भी सब्जी काटेंगे तो वहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, कट का यूज करेंगे। किस तरीके से सेंटेंस से आपको ज़्यादा समझ में आएगा। जैसे कि मैं आपको किसी के बारे में पूछता हूँ, what is she doing there, what is she doing there, वो वहाँ क्या कर रही है, तब आप बोलिएगा वो सब्जी काट रही है। इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे, she is cutting the vegetable, she is cutting the vegetable. Short में बोलेंगे तो she is cutting the vegetables. अगर आपको कहना हो वो प्याज काट रही है तो आप क्या बोलिएगा, she is cutting the onion. No, ये रॉन्ग हो जाएगा। तो आपको कहना होगा she is chopping the onion, she is chopping the onion. Next sentence को देखते हैं, मैं तुम्हारा पतंग काटूंगा, I will cut your kite, I will cut your kite. जल्दी आओ, हम लोग केक काटने वाले हैं, जल्दी आओ, हम लोग केक काटने वाले हैं। वेल, इसके लिए कहेंगे come fast, we are about to cut the cake, come fast, we are about to cut the cake. Well, अब हम लोग सीखते हैं बात काटना। बात काटना इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इसको इंग्लिश में बोलते हैं इंटरप्ट, इंटरप्ट। उसका second form interrupted, interrupted, third form. जिस तरीके से सेंटेंस देखिए, मेरा बात मत काटो या मेरी बात मत काटो, don't interrupt me, don't interrupt me. उसने मेरी बात काट दी, उसने मेरी बात काट दी, इसके लिए कहेंगे she interrupted me, she interrupted me. एक सेंटेंस और देखिए, किसी को एडवाइस कर रहे हैं तुम्हें बात नहीं काटनी चाहिए, बोलेंगे you shouldn't interrupt, you shouldn't interrupt, इस तरीके से। हम लोग जानते हैं बिल काटना, कोई भी चीज़ होता है ना बिल, आप कहीं जाते हैं शॉपिंग करने के लिए बिल काट के देता है, या बिजली बिल हो, इवन कोई दुकान में भी जाते हैं तो सामान लेने के बाद रसीद देता है, तो उस रसीद को देने के लिए इसको पढ़ते हैं रसीद, पी साइलेंट है, तो उसको बोलते हैं इंग्लिश में गिव the receipt या issue the receipt. Issue the receipt या गिव the receipt, दोनों में से आप कोई भी यूज कर सकते हैं।
सेंटेंस से आपको बेटर समझ में आएगा। एक सेंटेंस देखिए, मेरा बिल काट दो, बोलते हैं ना, कहीं सामान लिए तो क्या बोलते हैं, या बिजली ऑफिस गए वहाँ बोलते हैं मेरा बिल काट दीजिए, तो उसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे, give my receipt, give my receipt, इस तरीके से। एक और एग्जांपल देखते हैं, जब तुम पेमेंट कर दोगे कैशियर तुम्हें बिल दे देगा। जब तुम पेमेंट कर दोगे तो कैशियर तुम्हें बिल दे देगा। इस सेंटेंस के लिए कहेंगे when you make the payment the cashier will issue the receipt. When you make the payment the cashier will issue the receipt, इस तरीके से। आइए अब बात करते हैं रास्ता काटना। रास्ता काटना को बोलते हैं cross the path, cross the path. Sentence देखिए, एक काली बिल्ली ने मेरा रास्ता काट दिया। एक काली बिल्ली ने मेरा रास्ता काट दिया, इसके लिए क्या कहिएगा, a black cat crossed my path, a black cat crossed my path. क्योंकि यह पास्ट इंडेफिनिट टेंस में बोला गया इसीलिए we to आ गया, क्रॉस का we to, crossed, crossed verb का थर्ड फॉर्म। एक सेंटेंस और देखिए, जब भी मैं बाहर जाता हूँ तुम मेरा रास्ता काट देते हो। वाले सेंटेंस लिए कहेंगे whenever I go out you cross my path, whenever I go out you cross my path. Well दोस्तों, इससे रिलेटेड मैं आपको कुछ सेंटेंसेस देता हूँ, इसको राइट कीजिए कमेंट बॉक्स में। कमेंट बॉक्स आप ही लोगों के लिए है, यदि कोई गलती करेंगे तो मैं आपको करेक्ट करके बता दूंगा। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, यदि अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी हिट कर ले ताकि मेरा रोज आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम पर मिलती रहे। Thanks for watching video friends and do not forget to share this video. Share किया कीजिए ताकि वीडियो स्प्रेड हो और भी कई सारे स्टूडेंट सीख सके।